Hello friends, welcome to my channel English with Chhagan Arora. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए William Butler Yeats की famous poem the second coming की line to line explanation Hindi में लेकर आया हूँ। ये पोएम दो पार्ट्स में डिवाइड है। फर्स्ट पार्ट में एट लाइंस है और सेकंड पार्ट में नाइन टू ट्वेंटी टू लाइंस हैं। इसके फर्स्ट पार्ट में पोइट ने ये बताया है कि दुनिया में हमेशा सिविलाइजेशन जन्म लेती है, फिर वो फैलती फूलती है और लास्ट में उसका एंड हो जाता है। अभी दुनिया में क्रिश्चियन सिविलाइजेशन चल रही है और अब उसका एंड होने वाला है। सेकंड पार्ट में पोइट ने ये बताया है कि अब क्राइस्ट का दोबारा जन्म होने वाला है। ये बहुत बड़ी संभावना उनकी बाइबल में लिखी हुई है कि क्राइस्ट का दोबारा जन्म होगा और वो जो दोबारा जन्म है that is the second coming, वही Second Coming है। तो इस तरह से ये पोएम दो पार्ट्स में डिवाइड है। अब इसकी line to line explanation start करते हैं। The second coming, second coming का मतलब है क्राइस्ट का दोबारा आना। जब भी हम Second Coming सोचते हैं तो ये बिल्कुल हमें एक क्रिश्चियन बात सुनाई देती है। ऐसा कहा गया था कि 2000, उसके जन्म के 2000 साल बाद क्राइस्ट वापस लोगों को शांति और प्रॉस्पेरिटी देने के लिए वापस आएंगे। फर्स्ट स्टैंजा के अंदर उसने ऐसी कंडीशंस बताई हैं जो दुनिया के क्या हालात हैं, क्या एनार्की है। सेकंड स्टैंजा में उसने बताया है कि अब एक Second Coming होने वाली है, लेकिन वो ये सजेस्ट करता है कि जो अब जो Second Coming आएगी वो, वो क्राइस्ट की नहीं आएगी, बल्कि वो एक तरह की एनार्की, अराजकता की Second Coming आएगी। Turning and turning in the widening gear, turning and turning लगातार कंटिन्यूसली रोटेट कर रही है। इन दी वाइडनिंग गियर, एक लगातार एक फैलता हुआ, वाइडनिंग मतलब एवर इंक्रीजिंग, फैलता हुआ, गियर मतलब चक्कर, लगातार एक चक्कर घूम रहा है। ऐसा माना जाता है कि चंद्रमा के 2000 साल पूरे होने पर एक सभ्यता समाप्त हो जाती है। तो पिछली बार 2000 साल पहले जब ये चक्कर पूरा हुआ था तब क्राइस्ट का जन्म हुआ था और ग्रीशियन जो सभ्यता थी, यूनानी सभ्यता समाप्त हुई थी और उसके बाद में क्रिश्चियन सभ्यता स्टार्ट हुई थी।
The falcon can not hear the falconer. वैसे फाल्कन बाज होता है, वो कहता है कि अब सम-, समय बदल चुका है, जो बाज है वो भी अपने फाल्कनर, अपने पालने वाले की आवाज़ नहीं सुन रहा है। यहाँ पर एक बात समझने वाली है कि जो फाल्कन है वो सिंबल ऑफ मैन है, यानी कि अब जो आदमी है और फाल्कनर है वो क्राइस्ट है, या हम कह सकते हैं वो एक रिलीजन है, यानी कि इंसान अब रिलीजन की बात नहीं सुन रहा है। थिंग्स फॉल अपार्ट, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, थिंग्स फॉल अपार्ट। इसके ऊपर बाकायदा चिनुआ अचीबे नाम के राइटर ने एक नोवेल भी लिखा है, यानी कि जो ट्रेडिशनल वैल्यूज है ना हमारे, जो धार्मिक और जो हमारे पारंपरिक वैल्यूज हैं, अब वो ब्रेक डाउन हो रहे हैं, वो ख़त्म हो रहे हैं। The centre can not hold, वो ओल्ड वैल्यूज अब गायब हो रही हैं। सेंटर जो हमारा धर्म है, रिलीजन है, वो अब हमें संभाल नहीं पा रहा है। Mere anarchy is loosed upon the world. देखिए, जब ये पोएम लिखी गई थी उस समय आयरलैंड और रशिया में बहुत ज़्यादा बड़ी क्रांतियां हुई थी, जिनको देखकर शायद डब्ल्यू बी यीट्स ने ये लाइन लिखी है, mere anarchy is loosed upon the world. पूरी दुनिया में केओस, अराजकता का वातावरण, तबाही का वातावरण फैल गया है, पूरी दुनिया में तबाही फैली हुई है। The blood dimmed tide is loosed. वो जो आयरिश और रशियन क्रांतियों में खून खराबा हुआ था, ये उसकी बात कर रहा है कि चारों तरफ एक खून की लहर, टाइड मतलब होता है लहर, लहर चारों तरफ बिखरी पड़ी है। And everywhere the ceremony of innocence is drowned. और हर जगह जो सेरेमनी ऑफ इनोसेंस का मतलब है कि वो जो हमारी ट्रेडिशनल परंपरागत लाइफ है, वो जो धर्म वगैरह को मानने वाली लाइफ है, जिससे कि इनोसेंस, मासूमियत आती है, हर जगह वो जो वो लाइफ खत्म हो चुकी है और हर जगह खून खराबा हो रहा है। The best lack all conviction while the worst are full of passionate intensity. जो बेस्ट, जो हमारे रूलर्स हैं, जो हमारे इंटेलेक्चुअल्स हैं, अब वो बिल्कुल उनके अंदर कोई कन्विक्शन नहीं है, कोई समझ नहीं है, जबकि जो वर्स्ट जितने भी हमारे रेबल विद्रोही हैं, जितने भी हमारे, अ, विद्रोह करने वाले लोग हैं, वो उनके अंदर इंटेंस फैनेटिसिज्म है, उनके अंदर जबरदस्त धार्मिक पागलपन है।
Surely some revelation is at hand. जो रेवलेशन मतलब जो बाइबल में कहा गया था कि 2000 साल के बाद में क्राइस्ट आएँगे, वो जो प्र-, जो प्रेडिक्शन किया गया था is at hand, वो बहुत ज़्यादा नज़दीक है। Surely the second coming is at hand. ये यकीन मानिए कि अब एक Second Coming होने वाली है, लेकिन पोइट ये मानता है कि अब की बार जो Second Coming होगी वो Second Coming क्राइस्ट की नहीं होगी, बल्कि अब की बार एक बिस्टल एंटी सिविलाइजेशन, एक एंटी सिविलाइजेशन जो है उसका जन्म होगा। The second coming, जैसे ही मैंने ये बात बोली second coming, hardly are those words out, जैसे ही वो शब्द मेरे मुँह से निकले, when a vast image out of spiritus mundi trouble my sight, एक वास्ट इमेज, एक बहुत बड़ा, एक बहुत बड़ी इमेज मेरे सामने आई। कहाँ से आई वो इमेज सामने? spiritus mundi जो होता है वो जितने भी हमारे दिमाग में प्लेटोनिक सुपर सेंसुअल इमेजेस होता है उनका वेयर हाउस, उनका भंडार होता है। तो वो कहते हैं कि जैसे ही मैंने बोला कि Second Coming आएगी, मेरे उस दिमाग में जो, जो इमेजेस का भंडार था वहाँ से एक बड़ी वास्ट इमेज मेरे सामने आई, एक अच्छा डरावना सपना मेरे सामने आया जो सिंबल है कि आने वाला वक्त कैसा होगा। ट्रबल माई साइट, ये देखकर पोइट को झटका लगा भी, ओहो हो ये क्या चीज होगी। Somewhere in the sands of desert, कहीं पर रेगिस्तान में, a shape with lion body and the head of a man, एक, एक ऐसा शरीर जिसका, एक ऐसा जानवर जिसका शरीर जो है वो तो शेर का होगा और उसके ऊपर सिर इंसान का होगा। A gaze blank and pitiless as the sun, इसकी जो झलक होगी वो जो देखेगा ना वो बहुत ज्यादा क्रूअल देखेगा। Is moving its slow thighs, और वो धीरे धीरे अपनी नी थाइस को मूव कर रहा है। यहाँ पर हमारे सामने एक इमेज आती है डेजर्ट की। तो यहाँ पोइट कहता है कि जो प्रेजेंट सिविलाइजेशन के जितने भी बड़े-बड़े शहर हैं वो सब के सब डेजर्ट में कन्वर्ट हो जाएँगे। सेकंड इमेज उसने दी है लॉयन बॉडी और उसके ऊपर इंसान के सर की। While all about it Real shadow of indignant desert birds, real shadow of indignant desert birds, यानी कि वो कहता है कि उस, वो जो शेर की इमेज है उसके चारों तरफ जो वल्चर हैं, वल्चर मतलब ये जो जैसे अपने कहते हैं कि अगर हमें सपने में कौवे, गिद्ध वगैरह दिखाई दे तो वो बहुत बुरा सपना होता है। और कहता है ऐसे जो शेर आएगा, एक ऐसा शेर जिसके सर के ऊपर इंसान का सर लगा है, उसके चारों तरफ जो वल्चर हैं, जितने भी अपशगुन वाले गिद्ध वगैरह हैं, वो सारे उसके चारों तरफ घूम रहे हैं। The darkness drops again, फिर से अंधेरा छा गया है। डार्कनेस मतलब कयोस, अराजकता फिर से छा गई है। ये जो वल्चर्स हैं ये इंसान के खून के प्यासे होंगे। बट now I know, पर अब मैं जानता हूँ that twenty century of stony sleep, कि वो जो बीस शताब्दियों से जो रोमन सिविलाइजेशन के बाद में जो क्रिश्चियन सिविलाइजेशन है वो पिछले बीस शताब्दियों से अनस्पिरिचुअल लाइफ जी रही है। कोई धार्मिक जीवन हम नहीं जी रहे हैं। Were waxed to nightmare by a rocking cradle, वो जो बीस शताब्दियों से वो जो एक स्टोनी स्लीप, हम जो, हम जो एक अनस्पिरिचुअल लाइफ जी रहे हैं, जिसके कारण ये नाइटमेयर जो है, ये जो डरावना सपना है वो पैदा हुआ है। एंड what rough beast, और क्या खतरनाक जानवर है। It's over come around at last, देखो अब इसका वक्त आ ही गया है। Slouched toward Bethlehem to be born, अब ये जो स्लाउच होता है बड़े ऑकवर्ड तरीके से चलना, जैसे आप पिक-, पिक्चर में देख रहे हैं, बड़े ऑकवर्ड तरीके से ये जानवर बेथलेहम की तरफ जा रहा है। बेथलेहम वो जगह है जहां जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था। To be born, next deity जो है, जो नए आने वाले भगवान हैं, उनका जन्म भी बेथलेहम में ही होगा। सो I hope friends, ये अब आपको ये पोएम ढंग से समझ में आ गई होगी। उम्मीद करता हूं कि आपको ये पोएम समझ में आई है, और अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।